एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। इस वीडियो में अपन यहाँ पर बात करेंगे जो EMIRATES D10 का आज के दिन का यहाँ पर पहला मुकाबला होगा जो खेला जाएगा अबू धाबी और दुबई के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो में डिटेल में समझाऊंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, ये जो वीडियो है ना ये आपको लास्ट तक वॉच करना है। सबसे पहले भाइयों आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में आप जाओगे तो वहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों ही जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। मुकाबला जो है स्टार्ट हो जाएगा साढ़े चार बजे और मैच जो है वो खेला जाएगा मलिक क्रिकेट ग्राउंड यूएई में। बैलेंस सरफेस रहेगा बैटर्स और बॉलर दोनों के लिए। एवरेज स्कोर 100 से 120 बनता है। 16 मुकाबले यहाँ पर हो चुके हैं, 9 जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और 7 में चेज हुआ है। मतलब यहाँ पर ना थोड़ा सा एडवांटेज है जो टीम पहले बैटिंग कर रही है उसको, ये चीज़ ध्यान में रखना। अबू धाबी की टीम 5 में से 3 मैच जीती, 2 मैच हारी है और दोनों मैच क्यों हारी है क्योंकि लास्ट के दोनों मैच में इनके ओपनर फ्लॉप रहे हैं, लेकिन जहां पर इनके ओपनर चलते हैं वहां पर इनकी टीम पक्का जीतती है। मोहम्मद कामरान अट्ठा की बात करूँ, चौंतीस not out, पचपन not out, अड़सठ चार एक है। बहुत अच्छा प्लेयर है, भले ही लास्ट के 2 मैच फ्लॉप हुआ हो लेकिन इंपॉर्टेंट है। रोहन मुस्तफ़ा ओपन के साथ साथ 2 ओवर भी डालता है। 5 मैचेस में अगर आप देखोगे 10 ओवर डाल के 2 विकेट है और बल्ले से तैंतालीस not out, एक साठ दस आठ है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अली आबिद है, अब तक इसने कुछ खास किया नहीं है, नो बैटिंग 4, नो बैटिंग 9 15, इनको तो आप ग्रैंड लीग में रह सकते हो। मोहम्मद नदीम है, देखो दो दो ओवर तो नहीं मिल रहे लेकिन कम से कम एक ओवर डाल रहा है, प्लस बैटिंग भी नंबर 4 पे कर रहा है। लास्ट के जो 5 मैच इसने खेले वहाँ पर 5 ओवर डाल के 4 विकेट है और बल्ले से 26 not out, 2 और 52 not out है, तो छोड़ तो आप नहीं सकते इनको। नाइक मोहम्मद है, नीचे बैटिंग करता है, वैसे तो हिटर प्लेयर है लेकिन नंबर 5 के करीब आ रहा है तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। नो बैटिंग नो बैटिंग 3 और 8 है। उजैर बच्चा है, ये भी नीचे ही बैटिंग कर रहा है, no batting no batting 0 not out 0 36 not out है। इब्रार शाह है, इस बंदे को ना सिर्फ एक मैच में एक ओवर मिला है, उसके अलावा हर मैच में इस बंदे ने 2-2 ओवर डाले। लास्ट के 5 मैच में 9 ओवर डाल के 5 विकेट है। और मोहम्मद मोहसिन है, विकेट इसको कम मिलते हैं लेकिन 2-2 ओवर डाले, 4 मैच में 8 ओवर डाल के 2 विकेट है। बॉलिंग फर्स्ट में मैं इसको ट्राई करूंगा अगर अबू धाबी की टीम पहले बॉलिंग करती है तो। रमज़ान हैदर ये डेथ में आता है, 4 मैच में यहाँ पर 5 विकेट है। जैन अली जूनियर वैसे तो बहुत अच्छा बोल रहे हैं लेकिन जिसन अली जूनियर, लेकिन इसको ओवर सिर्फ एक मिला है, 3 मैच में एक ओवर मिला है, तो अभी तो छोड़ के चलेंगे। 13 मैच में 15 विकेट है। जुबैर खान ये भी विकेट टेकर स्पिनर है, पहले मैच में आप देखो 2 ओवर मिले, 2 विकेट ले गया ना बंदा, दूसरे में एक ही ओवर मिला था। 24 मैच में 34 विकेट है इसके नाम डी टेन में, बहुत तगड़ा रिकॉर्ड है। अभी के लिए मैं रखूंगा मोहम्मद कामरान अट्ठा, रोहन मुस्तफ़ा को रखूंगा। इनके अलावा नीचे से मैं इब्रार शाह, मोहम्मद मोहसिन, रमजान हैदर और मोहम्मद ज़ुबैर खान को रखूंगा। ये सब मैं तब रखूंगा जब इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी, और मोहम्मद नदीम को भी रखूंगा क्योंकि अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी ना तो फिर इनकी टीम भाई इनके सारे बॉलर इंपॉर्टेंट बन जाते हैं और इनकी टीम टारगेट चेज भी कर सकती है, ऐसी इनकी टीम है आसानी के साथ। बाकी बेंच में जो भी प्लेयर्स हैं अगर इनमें से किसी को चांस मिलता है तो उसके स्टैट्स मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा। पावर प्ले में बॉलिंग करवाते हैं मोहम्मद मोहसिन मोहसिन और अब यहाँ से आई शाह। डेथ में आते हैं मोहम्मद नदीम, रोहन मुस्तफ़ा और इब्रार शाह। सामने जो टीम है दुबई की टीम, चार में से मात्र एक ही मुकाबला जीती है। ओपन करेंगे रौनक पनोली और आहान फर्नांडिस। रौनक पनोली ओपन के साथ साथ दो ओवर भी डाल रहे हैं। लास्ट के चार मैच में छः ओवर डाल के एक तो विकेट है और बल्ले से अठारह, दस, बारह, दो है। थोड़ा सा परफॉर्मेंस डाउन है लेकिन प्लेयर ही अच्छा है। आहान फर्नांडिस है, ओपन करता है, अच्छा प्लेयर है, अड़तीस सौ सोलह, डी टेन में अठारह मैच में दो सौ इकसठ रन है। फहाद नवाज है, रिकॉर्ड इसका बढ़िया है लेकिन अब तक बिल्कुल फ्लॉप शो है। चार मैच में एक ओवर में एक विकेट है और बल्ले से दो जीरो छः है। हालांकि डी टेन में अगर आप देखो बयालीस मैच में छः सौ रन दस विकेट है, लेकिन अभी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अमर बदामी है, जीरो नो बैटिंग चौंतीस है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। सफ़ीर तारिक भी काफ़ी नीचे बैटिंग कर रहा है, सत्रह नौ सात जीरो। शाहरुख शेख बारह तेरह not out एक विकेट नौ रन, ये भी नीचे खेल रहा है, बॉलिंग भी इसने सिर्फ एक मैच पे कराई है। तो ये ऐसे प्लेयर है जिनको आप ग्रैंड लीग में रख सकते हो, स्मॉल लीग के तो मेरे को प्लेयर ही नहीं लगते भाई। मोहम्मद अनीक है जीरो और बारह। अयामन अहमद है, ये अच्छा प्लेयर है, नीचे आके हिटिंग भी कर सकता है और ओवर भी डालता है। चार मैच में चार विकेट है, बल्ले से पंद्रह not out zero not out है। आदित्य सेठी विकेट टेकर स्पिनर है, साथ के साथ थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेता है। चार मैच में आठ ओवर डाल के पाँच विकेट है, बल्ले से पाँच सात चौदह not out है। यग शर्मा है, तीन मैच में एक विकेट है, लेकिन अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है ना तो आप इस पर रिस्क ले सकते हो क्योंकि डेथ में भी आता है। वसीम अकरम है, दो मैच में चार ओवर डाल के एक विकेट है, इससे पहले डी टेन में छः मैच में तीन विकेट है। तो यहाँ से मैं अभी पिक कर रहा हूँ रौनक पनोली, आहान फर्नांडिस और यहाँ से रखूँगा अयामन अहमद, आदित्य सेठी। इन दोनों में से मैं किसी एक को तभी रखूंगा जब इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेले उसके स्टैट्स मिल जाएंगे। स्टार्टिंग ओवर डालेंगे वसीम अकरम, यग शर्मा, रौनक पनोली। डेथ में आएंगे अयामन अहमद, यग शर्मा, वसीम अकरम। एनालिसिस वाला जो पार्ट है इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो भाइयों वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और अभी यहाँ पर अपन चलते हैं डेमो टीम की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड में भाइयों आपको डेमो टीम तो मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले ना टेलीग्राम चैनल से जुड़ना आपका बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी देख लेते हैं डेमो टीम।
डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है मोहम्मद कामरान अट्ठा, बैटिंग सेक्शन से रखा है रौनक पनोली, आहान फर्नांडिस, इब्रार शाह, ऑलराउंडर सेक्शन से रखा है रोहन मुस्तफ़ा, अयामन अहमद, मोहम्मद जुबैर खान, मोहम्मद नदीम, बॉलिंग सेक्शन से रखा है मोहम्मद मोहसिन, आदित्य सेट्टी और यहाँ से आर हैदर। कैप्टन मेरे रोहन मुस्तफ़ा, वॉइस कैप्टन रौनक पनोली। लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।